बड़ी ही विचित्र बात है कि रांची के कोर्ट को पता ही नहीं था कि राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav jail से बंगले में कब शिफ्ट कर दिए गए। रांची के हाई कोर्ट को ये पता ही नहीं था कि lalu prasad yadav के पास जेल में भी सेवादार है। रांची के कोर्ट को इसके पहले इस बात की भनक ही नहीं थी कि lalu prasad yadav से लोग जेल में भी मिलने आते हैं। ये माना ही नहीं जा सकता। देश भर के न्यूज चैनल्स को ये बात पता थी, जेल के अधिकारियों को ये बात पता थी, सारे बिहार वासियों को भी ये बात पता थी। और तो और राजद के अगर कोई नेता उनसे जेल में मिलने जाए तो सोशल मीडिया पर जो पिक्चर्स पोस्ट होती थी वो भी सबने देखी है। तो ये कैसे मुमकिन है कि ये बातें रांची के हाई कोर्ट तक कभी पहुंची ही नहीं? लेकिन एक फोन कॉल का मामला सामने आने के बाद रांची के हाई कोर्ट को अचानक ये सारे सवाल याद आ गए। एक फोन कॉल से प्रशासन को ये याद आ गया कि ये लोग lalu prasad yadav से जेल में मिलने आते हैं। एक फोन कॉल से ये याद दिला दिया गया कि lalu prasad yadav सजा याफ्ता है, उनके पास जेल में सेवादार नहीं होना चाहिए। आपको बता दें कि झारखंड हाई कोर्ट में शुक्रवार को चारा घोटाला मामले में सजा काट रहे lalu yadav की जमानत याचिका पर सुनवाई की गई थी। इस सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने lalu yadav की जेल में लिविंग अरेंजमेंट्स को लेकर बहुत सारे सवाल पूछे। इसके अलावा lalu yadav को जेल में मिली सुविधाओं और स्पेशल ट्रीटमेंट को लेकर भी झारखंड सरकार से सवाल जवाब किए गए। कोर्ट ने राज्य सरकार से पूछा कि राजद सुप्रीमो को पेइंग वार्ड से डायरेक्टर के बंगले में किसके आदेश पर शिफ्ट किया गया और बाद में अब फिर वहां से पेइंग वार्ड किसके आदेश पर शिफ्ट कर दिया गया। हाई कोर्ट ने यह सवाल भी पूछे कि आखिर अस्पताल में लालू के सेवादार की नियुक्ति किस आधार पर हुई है और इसके लिए कौन जिम्मेदार है। अस्पताल में किसे सेवादार बनाया जा सकता है? कैदी से अगर अनावश्यक लोग मिलने आते हैं तो उसके लिए कौन जिम्मेदार होगा? अपर महाधिवक्ता आशुतोष आनंद ने राज्य सरकार का पक्ष रखते हुए कहा कि न्यायिक हिरासत में इलाज कराने वाले कैदियों के लिए मानक संचालन प्रक्रिया बनाई गई है, उसी के तहत उनकी सुरक्षा की व्यवस्था की जाती है और लोगों से उनके मिलने की प्रक्रिया तय की जाती है। कोर्ट ने सीबीआई से पूछे जाने के बाद ये भी बताया कि पिछले तीन माह में lalu yadav से मिलने वाले लोगों की सूची राज्य प्रशासन ने कोर्ट को दे दी है। सीबीआई ने कोर्ट को जेल नियमावली का उल्लंघन करने वाला आरोप भी कोर्ट को याद दिलाया, जिस पर कोर्ट ने यह कहा कि एक अलग मामला है। हाई कोर्ट द्वारा सरकार से पूछे जाने वाले सवालों पर अपर महाधिवक्ता ने एक विस्तृत रिपोर्ट दाखिल करने के लिए समय मांगा है। इस मामले की सुनवाई अब 18 दिसंबर को होगी। चौंकाने वाली बात तो यही रहेगी कि कोर्ट ने इन सवालों पर पहले कभी ध्यान कैसे नहीं दिया।
ये बातें ऐसी थी जो हर किसी को पता थी। उसके बाद ये सवाल न्यायालय तक पहुंचने में इतना वक्त कैसे लग गया? इसी सवाल के साथ इस वीडियो का अंत कर रही हूं। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर डोनेशन की जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से हमारी टीम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे खड़े हैं पप्पू सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।